हेलो दोस्तो स्वागत एक बर फिर से आप सभी के अपने यूटूब चैनल अपलाई नाओ में दोस्तो इस चैनल पर आपको रियल गौर्मेंट जॉब्स के बारे में बताया जाता है तो अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो प्लीज चैनल को सब्क्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि कोई भी वीडियो हम डाले तो सबसे पहले आप पर नोटिफिकेसन पहुँच जाए तो चलिए बात करते हैं आज की लेटेस्ट वेकेंसी के बारे में आज की वेकेंसी आपकी निकाली गई है EUWP CL की तरफ से EUWP CL यानी उत्तर पर देस्ट पावर कॉर्परेसल लिम्टेड की तरफ से आपके असिस्टेंट इंजिनियर के ओनलाइन फॉर्म निकाले गए हैं form date की बात करो तो इसके form आपके 11 जनवरी 2022 से start हो चुके है जिसके last date 31 जनवरी 2022 तक दी गई है कुल total vacancy इसमें आपको बहुत ही अच्छी सीट 113 सीट निकाली गई है वहीं exam की बात करो तो इसमें आपका exam भी जल्दी फरवरी के last week में ले लिया जाएगा application fee general OBC candidate की 1180 रुपीज रखी गई है वहीं आप SCST female candidate तो आपसे 826 रुपीज लिया जाएगा age की बात करो तो उसमें age criteria आपका एक जनवरी 2022 से count किया जाएगा जिसमें minimum 21 years to maximum 40 years के candidate apply कर सकते है वहीं आप OBC candidate है तो OBC को 3 years and SCST को 5 years का age election भी दिया जाएगा तो चलिए अब हम बात करते हैं इसमें LGBT और salary की तो अगर आपने engineering कर रखा है किसी भी trade के अंदर जैसे electrical, electronics and telecommunication, CS या IT के अंदर तो आप इस form के लिए apply कर सकते हैं वहीं इसमें आपको बहुत ही अच्छी salary 59,500 pay matrix level 10 के हिसाब से दिया जाएगा जो की बहुत ही अच्छी salary है और भी अधिक जानकारी clap notification को download करके पढ़ सकते हैं तो चलिए अब हम बात करते हैं इसमें exam pattern की तो वहीं इसमें selection के लिए आपका return exam लिया जाएगा और जो बच्छा return exam qualify कर लेगा उसका person interview भी होगा number of question इसमें 100 question आपके 100 marks के पूछे जाएंगे each question आपका 1 marks का होगा इसमें आपकी negating marking भी 0.25 marks की रखी गई है वहीं syllabus की बात करतो इसमें आपसे 75% syllabus आपके जो आपने engineering degree कर रखी है उसके base पे आपसे question पूछे जाएगा and 10% आपसे GK, 10% आपसे reasoning and 5% आपके हिंदी के question पूछे जाएंगे तो चलिए अब हम बात करते हैं इसमें apply process की तो सबसे पहले आपको apply के link पे click करना है apply के link आपको वीडियो के description box में मिल जाएगा step 2 में आपको अपनी personal and education details fill कर लेनी है step 3 में आपको examination fee पे करना है examination fee आप online पे कर सकते हैं जैसे debit card, credit card, UPI जिससे भी आपको ठीक लगे form बनने के बाद friends आपको form का print out निकालेना है या फिर आप चाहे तो pdw save करके रख सकते हैं for future friends के लिए तो उम्मीद करते हैं ये information आपको पसंद आईए हो तो please comment करके बताएं वीडियो को like, share and channel पहली बारे तो please channel को subscribe करना ना भूले thanks